वाइड क्रमांग 42 में पानी की पाइपलाइन पड़ी लेकिन पानी की एक बूद घरों तक नहीं पहुँची जी हां हम बात कर रहे हैं विछ्षिया में बोल शड़ी मश्जित के पास की यहां पर पीने के पानी की पाइपलाइन तो डल गई लेकिन उसमें पानी की एक बोध भी नहीं आई नतीजा पूरा मोहला प्यासा वे तो भला हो हैंड पंप और किसी जमाने में बने पुराने कुएं का जिसके सहारे वहां के लोग अपना गुजर बसर कर रहे हैं हम आपको बता दें इस मोहले में पहले पर्याप्त पानी आता था लेकिन जब से बेहतर पानी देने के लिए टूटी फूटी पाइपलाइन को बदला गया तभी से यह समस्या आई जहां एक और पीने के पानी के नाम से अच्छी खासी सड़क को खोद कर उसे चलने वाली सड़क की जगे गढ़े वाली सड़क में तपदील कर दिया गया वहीं पानी वाली पाइपलाइन बगैर पानी वाली पाइपलाइन में बदल गई जिसके चलते बिच्छिया तकिया के इस इलाके में लोगों को पानी की भारी किलत का सामना करना पड़ रहा है यह वह सबारते हैं नल की सपलाई नहीं यह दिल कुम नहीं है यह देक्क नहीं पराह लिएता तक नहीं ले गई बार उवगे संट्धिया लत अबधानी कि यह गदे उन्गी वार नाली की बनाए हैं और पाइप डाले लगताए छही मिने बाद आप आदे नहीं भाद शोद पाइप डाले हैं अब इसमें जो भी कनेक्शन ले उसे पानी नहीं आ रहा है और उसके बाद फिर क्या बोले हम रोड बनाना है यहां साप कर दें इसको रोड बनाना है उसके बाद वास तक रोड खोदे हैं जो मिट्टी पड़ी थी उनिकाल ले गए बोले दूसरे दिन रो बोले भी कि भाई यह ठेका अलागा लागा तो कम दो बनवाद है वहार का महीना है रोड लोग घिर रहें इसमें रोड इसमें रोड इसमें रोड घिर ने खोद के चले कि बाद मच्छा यह देख ली दरवाजे की इस्तिती है